प्यारे बच्चों, मैथमेटिक्स के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग मैथमेटिक्स के इस वीडियो में percentage चैप्टर के प्रॉब्लम को सॉल्व करना सीखेंगे, जो कि क्लास सेवन के आर एस अग्रवाल के टेक्स्ट बुक से हैं। तो प्रॉब्लम को लास्ट तक देखें ताकि जो भी चीज़ें समझाई जा रही हैं वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए और वीडियो अच्छी लगती है तो दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करें। यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है कि जितने भी इसमें फ्रैक्शंस दिए गए हैं, इन फ्रैक्शंस को आपको percentage में कन्वर्ट करना है। तो जो पहला क्वेश्चन देख रहे हो फोर्टी सेवन अपन हंड्रेड, तो पहले आप क्या करेंगे कि फोर्टी सेवन अपान हंड्रेड इस तरीके से आप लिख लें। लिखने के बाद आप क्या करें, इस फ्रैक्शन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करें और बगल में percentage का साइन लगा लें। तो यहाँ पे क्या होगा कि यह डिनोमिनेटर का हंड्रेड इस हंड्रेड को कैंसिल कर देगा और आपके पास फोर्टी सेवन बचेगा, तो फोर्टी सेवन लिख दीजिए और बगल में percentage आप लगा दीजिए। तो किसी भी फ्रैक्शन को percentage में बदलने के लिए क्या करेंगे, उसको आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके बगल में percentage का साइन आप लगा दीजिएगा। तो मैंने एक प्रॉब्लम मैंने समझा दिया है, दूसरा प्रॉब्लम भी आप देख लीजिए। दिया गया है नाइन अपॉइंट ट्वेंटी, तो नाइन अपॉइंट ट्वेंटी आप लिख लें इस तरीके से। और जैसा कि बताया कि फ्रैक्शन को percentage में बदलने के लिए आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करिएगा, इस तरीके से कर लीजिएगा। बगल में percentage का साइन आप लगा लीजिएगा। हंड्रेड को ट्वेंटी से जब डिवाइड करोगे तो ये फाइव टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा और नाइन और फाइव का जब मल्टीप्लाई करोगे तो फोर्टी फाइव हो जाएगा और ये percentage आप लगा दीजिएगा। तो नाइन अपॉइंट ट्वेंटी को जब percentage में कन्वर्ट करोगे तो जो इसका रिजल्ट आएगा वो फोर्टी फाइव percentage होगा। अब मैं थोड़ा सा दूसरे तरह का प्रॉब्लम मैं आपको समझा देता हूँ मैं, जैसे कि यह मिक्स फ्रैक्शन, ओके। तो यहाँ पे ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है, तो पहले आप इसको इम्प्रॉपर में बदलेंगे। फाइव में वन का मल्टीप्लाई कर लो तो फाइव हो जाएगा और फाइव में ये न्यूमरेटर थ्री ऐड कर लेना तो आपको मिलेगा एट अपान फाइव। तो आपने इस फ्रैक्शन जो कि मिक्स फ्रैक्शन में दिया गया था, जब आपने इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट किया तो इसकी वैल्यू एट अपान फाइव आई हुई है। अब इसको percentage में कन्वर्ट करने के लिए इसको आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे और मल्टीप्लाई करने के बाद बगल में percentage का साइन लगा दीजिएगा। अब हंड्रेड को फाइव से जब डिवाइड करोगे तो ये ट्वेंटी टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा और ट्वेंटी को एट से जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी percentage. तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे ज़रूर जुड़ें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।